नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो होगा फोर्थ मैच जो खेला जाएगा central smashers versus southern hitters के बीच मलेशियन टी ट्वेंटी लीग का। मेक श्योर करो अंत तक देखो, because एक टीम जो अहमद फैज़ वाला टीम है हार के आ रहा है एक मैच, बट टीम बहुत ख़राब नहीं है। क्यों हारा? Because chasing थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है इस ग्राउंड पे, एंड एक दूसरा टीम जो एक ही प्लेयर के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। तो आपको ये सब जानने के लिए मेक श्योर करना पड़ेगा वीडियो अंत तक देखो, बहुत एक इंटरेस्टिंग सा मैच होगा मेरे हिसाब से। एंड ये चैनल में नहीं है तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, because Malaysian T twenty league ये हम लोग कवर कर रहे हैं। उसके साथ ही साथ आपको मिलेगा England women, West Indies women T twenty I, फिर Australia women, New Zealand women जो टी ट्वेंटी I होगा, एंड उसके बाद फ्रैंकफर्ट टी टेन। तो बहुत सारे सीरीज आने वाले हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। एंड चाहो तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो, आपको सर्च करना पड़ेगा टेलीग्राम पे जाके, और डायरेक्ट लिंक कमेंट सेक्शन में मिलेगा। कहाँ? डायरेक्ट लिंक कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिलेगा। ये रहा हमारे fantasyduniya टेलीग्राम चैनल का लिंक, और आप सर्च कर लेना fantasyduniya जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना अगर आपको after toss final team and final information दोनों चाहिए तो। हम लोग आता है गाइस ANALYSIS सेक्शन में। तो ये इनाम जौफर जो, अ, वन डाउन खेला था, ठीक है, मोहम्मद इनाम है पूरा नाम, अ, मोहम्मद इनाम जौफर। तो ये वन डाउन खेले थे लास्ट मैच में। तो ये अगर वन डाउन खेलते हैं तो बहुत अच्छी चॉइस है, जो आइडियली इनको ना खेलना चाहिए। क्यों खेलना चाहिए? Because ये जो टीम है ना, इनके पास बहुत अच्छे बैट्समैन के ऑप्शंस कम है। इनाम जौफर ओवरऑल 40 मैच में 472 रन, लास्ट मैच मुझे टच में लगी प्लेयर दूसरे compare to other player Ahmad Azmi. चलो ये वार्म अप मैच में 7 विकेट लिया था केवल 4 ओवर में, ठीक है। ये 28 ओवर डालते हुए चौ-, 48 ओवर डालते हुए 24 विकेट है ओवरऑल इनका करियर में, बट 25 मैचेस तो I think एक बहुत अच्छे की डिफेंशियल चॉइस होंगे। बैटिंग सेक्शन से अगर लेना है, डैनियल हरविच खेला नहीं हफीज़, बट बहुत अटैकिंग मैनर से बैटिंग करता है। आइनुल हफीज़ ये बॉलिंग भी करके देगा। मैं आपको लास्ट मैच का रिकॉर्ड, अ, दिखाऊंगा, बाद में दिखाता हूँ। पहले ये देखो वार्म अप मैचेस में 2 विकेट भी मिला था इनको, 13 रन 11 बॉल में ओपन करते हुए, ठीक है। लास्ट मैच में इन्होंने ओपन किया था बट ओवर कंप्लीट नहीं कराया था। क्यों नहीं कराया था? Because इनके पास ऑलरेडी 5-6 बॉलर्स थे। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर बॉलर्स इंक्लूड होते हैं और कोई अगर बॉलर का इस कम करके टीम को बैटिंग स्ट्रॉन्ग किया जाता है, तब शायद इनको आप ज़्यादा ओवर्स डालते हुए दिखोगे, तब एक बहुत अच्छे चॉइस होने वाले जब बॉलिंग करेंगे, ठीक है। सईद अजीज, अब मैं ज़्यादा बोलूँगा नहीं, आपको इनके बारे में मालूम है, बट जो चीज़ नहीं मालूम है चलो वो बोल लेता हूँ, ठीक है। ये टी ट्वेंटी में ज़्यादा बॉलिंग करते नहीं है, खास करके डोमेस्टिक में। देखो, अ, जो वार्म अप होता वहाँ पर बॉलिंग नहीं किया था। इवन शर्बिन मुनियांडी के बारे में मैंने यही बोला था कि ये सईद अजीज एंड मुनियांडी दोनों बॉलिंग ज़्यादा करते नहीं है टी ट्वेंटी में, ठीक है, डोमेस्टिक में, तो शायद फिर से बॉलिंग ना करे तो क्या होता है, अगर बॉलिंग करते हैं तब मतलब आंख बंद करके एक मस्ट पिक, अगर बॉलिंग नहीं करते हैं तो आप जीएल में एक आधा टीम पे ड्रॉप कर देना, ठीक है। Because ये शुरू में फेस करेंगे किसको, फित्री को, ठीक है, फित्री शैम को, ठीक है। गाइस आपको मालूम है एक बहुत अच्छे चॉइस है, मैं आपको बाद में आता हूँ गाइस ओपोनेंट टीम के बारे में, पहले ये देख लेते हैं। सियादत रामली गाइस, ये ना ओवरऑल देखो बहत्तर ओवर में इनका बत्तीस विकेट्स है, बट लास्ट मैच में ये बॉलिंग नहीं किया तो मैं थोड़ा शौक रहा। तो राइट आर्म ऑर्थोडॉक्स है तो I think इनको ना इस बार चांस मिलेंगे, ठीक है। राइट आर्म ऑफ स्पिन करते हैं तो I think इनको चांस मिलना चाहिए इस मैच में बॉलिंग से भी। तो ये हम लोग कब डिसाइड कर पाएंगे, अगर देखते हैं हम लोग इनका बॉलर एक आधा कम है, अगर सेम बॉलर्स के साथ खेलते हैं, अगर ज़्यादा बॉलर इंक्लूड कर लेता है तब शायद बॉलिंग ना करे, अदरवाइज बॉलिंग करना चाहिए, आइडियली करना तो चाहिए। Vijay Unni right arm orthodox right arm off spin, अठहत्तर मैच सिक्सटी वन विकेट, मैंने थोड़ा गलत लिख दिया, ये शायद मीडियम पेसर होगा, थोड़ा गलत होगा, इधर ऑफ स्पिन और मीडियम, हाँ राइट आर्म है। अठहत्तर मैच में सिक्सटी वन विकेट एक अच्छे चॉइस है, मस्ट पिक है। निक नूर अतीला गाइस ये वुमेन है तो मैं ज़्यादा बोलूंगा नहीं इनके बारे में। जहीद फैजल लास्ट मैच में तीन ओवर डाले थे, ओवरऑल एक सौ ग्यारह ओवर में अड़तीस विकेट है, एक सौ पचपन रन इकतालीस मैच में, ठीक है। एम सुलेमान तीस ओवर में इनका पंद्रह विकेट था एंड लास्ट मैच में चार ओवर डालते हुए गाइस एक विकेट ले गया था। तो इनका रिकॉर्ड बॉलिंग से बेटर है, बट इनको सिलेक्ट कम करके रखा जनता ने, तो ये एक आपके लिए डिफरेंशियल चॉइस होने वाले। कौन, एम डी सुलेमान, ठीक है। दस मैच में थर्टी ओवर डाले एंड गाइस पंद्रह विकेट, मतलब हर दो ओवर में एक विकेट, एंड लास्ट मैच में भी इनको एक विकेट मिला था, चार ओवर अट्ठाईस रन एक विकेट, ठीक है। हम लोग बाद में लास्ट मैच वाला फिर से अलग से दिखाऊंगा। Anwar Rahman automatic must choice है, जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, ठीक है। चलो हम लोग देख लेते हैं सी एस, हाँ इनके अहमद फैज़ एक मस्ट पिक है, ऑब्वियस सा बात है, sixty eight match fifty nine innings और थर्टीन फोर्टीन रन। मैं ज़्यादा मतलब ये आप सभी नॉलेज है, ये इंटरनेशनल मैचेस के लिए मलेशिया के लिए कैप्टनसी भी करते, एक मस्ट पिक, बहुत अच्छे बैट्समैन है। अनवर अरुद्दीन बहुत हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं। आप ना एक टीम जरूर बनाना जहाँ पे अहमद फैज़ एंड अनवर अरुद्दीन को कैप्टन वाइस कैप्टन रखो, because मुझे लग रहा है कोई एक इस मैच में एटलीस्ट बहुत बड़ा खेलने वाला है, एटलीस्ट फिफ्टी प्लस करेगा इस इन दोनों से कोई एक, ठीक है। इनको कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करके रखना। अहमद फैज़ मोर आप बोल सकते हो एक सेफ चॉइस है as a captain vice captain, क्यों, एक ही रीज़न है, ये एक थोड़े मतलब ये आके पहले बॉल से नहीं मारते, अच्छे अटैकिंग बैट्समैन है, बट ये थोड़े देख के खेलते हैं, ठीक है, हाई परसेंटेज शॉट्स खेलते हैं। बट अनवर अरुद्दीन गाइस बहुत रिस्की बैट्समैन है, बट एक मस्ट पिक ऑब्वियस सा बात है, अगर गाइस बीस रन भी किया तो शायद बहुत कम बॉल में करेगा, एंड शायद हार्ड हिटिंग बैटिंग भी करते हैं। रोहित व्यास चांस मिल, ये सात मैच में सात इनिंग्स गाइस, जानीडू हिमसारा। तो चलो हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर जिनको चांस नहीं दिया गया था हम लोग देख लेते। पहले देख लो, हाँ रहमत शाह, ठीक है, इनके बारे में देखो जो वार्म अप मैचेस हुआ था, अमीरुल रसैमी लास्ट मैच में एक ओवर शायद दस बारह रन खा गया था, तो फिर इनको बॉलिंग नहीं दिया था। बट वार्म अप मैच में देखो एक मैच में दो, फिर तीन विकेट, फिर एक विकेट, ओवरऑल इनको 98 ओवर में 31 विकेट है गाइस डोमेस्टिक मैचेस में, एक अच्छे चॉइस है आपके लिए, ठीक है। रहमत शाह अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग रहता है, मैं जितना देखा गाइस, मुझे जितना एनालाइज करके समझ में आया गाइस, जो टीम फर्स्ट बैटिंग कर रहा है वो रन बड़ा कर रहा है बट विकेट लूज कर रहा है, ठीक है। एंड सेकेंड इनिंग्स चेज नहीं हो रहा है बट कंपेयर टू एक आधा विकेट और सेम विकेट लूज कर रहा है, तो विकेट ऑलमोस्ट सात आठ तो गिरने वाले हैं गाइस। खास करके अगर जो फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग करता है उनका डेथ में ज़्यादा विकेट गिरता है, एंड सेकंड इनिंग्स जो चेस करते हैं उन उनका गाइस पूरे इनिंग्स में गाइस थोड़े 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 करके विकेट गिरते हैं, मतलब गुच्छे में विकेट गिरते हुए शायद आप शायद ना देखो, तो ये इंटरेस्टिंग सा बना देता है। एंड चेजिंग शायद दो ओवरऑल चार मैच में गाइस एक ही सिर्फ केवल चेज हो पाया, तीन match guys first innings batting win किया, ठीक है। Nazril Rahman right arm medium batting से ज़्यादा फिलहाल फॉर्म में लग नहीं रहा है, बॉलिंग से लास्ट मैच में एक विकेट मिला था। एंड ये अगर वार्म अप देखोगे तो four thirty seven for one, three twenty one for one, three down batting तो छोड़ दो, बहुत आ, मतलब इनका बुरा हालत चल रहा है, बट बैटिंग बॉलिंग से भी देखो चार ओवर डालते हुए एक विकेट, तो इनका बॉलिंग से खास फॉर्म चल नहीं रहा है, ठीक है, रिसेंट मैचेस में। यस झवेरी चार मैच में छः रन छोड़ दो, फितरी शैम जनता इनको इग्नोर करेगा, बट आप मत करना because one ninety three over डाल के अस्सी विकेट है इंटरनेशनल के लिए, मलेशिया के लिए गो थ्रू बॉलर है। हाँ, left arm orthodox Fitri Sham world sixty four match का इनका मतलब आप बोल सकते हो इतना मैचेस खेल के आ रहे हैं। रिसेंट मैचेस में एक में टू फोर भी था, एक में three fifteen zero, three forty nine zero, but जब महंगे साबित होते हैं बहुत ज़्यादा महंगा साबित हो जाता है, ठीक है। Mohammad Wafiq left arm first guys इक्कीस विकेट है उनतीस मैच में। एंड अजीब खान, ये अजीब खान गाइस ऐसा ऑलराउंडर खेलते हैं, ठीक है, बैटिंग सेक्शन में देख के रखा है DREAM11, बट ये ऑलराउंडर है जो three down four down batting करे। तो चलो हम लोग लास्ट मैच देख लेते हैं, ठीक है, जहाँ पे एस एच ने one eighty six for six, W W को 167 तक पहुंच सका गाइस, because इस मैच में सईद अजीज एज यूजुअल बहुत बड़ा खेल गया, फिर आइनुल हफीज़ 49 खेल गया, ठीक है, इसलिए ये टीम बहुत इजी विन कर लिया था। एंड मोहम्मद इनाम जो वन डाउन आए थे विकी सेक्शन में अठारह, बट विकी नहीं है, ठीक है, एम इनाम विकी नहीं कर रहे, कौन कर रहे, एच सेखोन जो है, मैंने सिलहॉन लिख दिया, सेखोन विकी कर रहे। Syed Ramli guys two down batting किया था, बॉलिंग से उन्नी का दो था, अनवर रहमान का एक था, सुलेमान का एक था, जाहिद फैजल का एक विकेट था। फिर सी एस देखो अब बहुत ख़राब तरीके से हार गया था, एक सौ सोलह तक पहुंच सका, बट ये जो टीम है ना इतना ख़राब नहीं है, ये मत सोचना, because इनका आ, जो है इन मेन फैज़ अजीज़, अब सॉरी अहमद फैज़ एंड अनवर अरुद्दीन दोनों फ्लॉप हो चुके थे, इसलिए ये टीम पहुंच नहीं पाया। बट आप ज़रूर अपनी टीम में दोनों को रखना। एंड ये I think ये इस मैच में एटलीस्ट फाइट बैक करेगा एंड अच्छा स्कोर करने वाला है। रहमत शाह एक ओवर के ओवर ला लेते, नजरील का एक विकेट था, फितरी शैम का जीरो था, अज्जिल का एक विकेट था, अजीब खान का जीरो था। तो इस टीम से गाइज कोई मतलब बहुत ज़्यादा स्कोर कर नहीं पाया एंड एक्चुअली मैंने लिखने भी भूल गया स्कोर, बट अब मत सोचना कि बहुत ज़्यादा स्कोर कोई भी किया था। तो ओवरऑल देखो अब कौन कौन मस्ट पिक निकल के आते हैं। हाँ, Ainul Hafiz, Anwar Rahman, Fitri Sham, sorry safe captain vice captain मेरे हिसाब से सईद अजीज, अहमद फैज। रीज़न समझो, हाँ, जनता अहमद फैज को कैप्टन नहीं बनाएगा, जनता क्या कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा है आइनुल हफीज़ को। मैं क्यों किया, because देखो एक मैच का अगर आप परफॉर्मेंस देखते हो तब आइनुल हफीज़ बेटर किया था, फोर्टी एट किया था, बट अहमद फैज ज़्यादा की नहीं किया था। बट ये एक क्वालिटी प्लेयर है जो आपको ज़्यादा आप बोल सकते हो एक, इनका एक्सपीरियंस भी है, ज़्यादा क्वालिटी भी प्रोवाइड करता है आपको as a captain vice captain. Because Ainul Hafiz guys अगर आउट हो जाते हैं खुदा ना खास्ता इनको आउट हो जाते हैं एंड फिर बॉलिंग तो इनका ज़्यादा मिलता नहीं है, एक ओवर डाले थे लास्ट मैच, तब ये कंप्लीट वेस्टेज हो जाएगा। जो अहमद फैज़ I think better होगा, खास करके आइनुल हफीज़ शुरू में बॉलिंग फेस करेंगे, याद रखना ओपन करते हैं, ठीक है। मैं प्रेफर करूँगा अहमद फैज़ के साथ जाना, अब चाहो तो आइनुल हफीज़। तो रिस्की मैंने इसके लिए रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने आइनुल हफीज़ को बना दिया। अहमद हफीज़ एंड uh, मैंने सॉरी गाइस ये रहा, ये सेम दो नाम लिख दिया आइनुल हफीज़, फिर अनवर रहमान गाइस, ठीक है, जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है बॉलर है अनवर रहमान, ये भी अच्छे चॉइस है। रीज़न एक ही है because ये एक अच्छे बॉलर है, ठीक है। लास्ट मैच में एक ही विकेट मिला था बट बहुत सक्सेसफुल बॉलर रहा गाइस मलेशिया के लिए। फित्री शैम जनता नहीं जाएगा, खास करके फर्स्ट इनिंग्स ये ऐसा हो सकता है कि फित्री शैम गाइस एटलीस्ट दो विकेट ले जाए एंड थर्टी प्लस रन कर जाए, ठीक है। एंड अनवर अरुद्दीन, ये अनवर अरुद्दीन जो है मैंने फिर अरुफुद्दीन लिख दिया, सॉरी, बट अनवर अरुद्दीन बहुत हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं। जो मलेशिया टी टेन हुआ था वहाँ पे गाइस कमाल के बैटिंग किया था, प्लेयर ऑफ द सबसे अच्छा बैट, वो मोस्ट प्रोबेबली एमवीपी भी थे, तो बहुत कमाल के बॉलर बैट्समैन है, तो इनको मतलब मिस तो मत ही करो। एंड आइडियली एक आधा जेल टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर रखना। तो ANALYSIS क्या बोलता है, मैं एक चीज़ अलग से बताऊंगा, ये आजबी तान गाइस, ये जो ऑल बॉलर है गाइस, बट आठ क्रेडिट से DREAM11 ने इनको बैटिंग सेक्शन में दे के रखा, एक बहुत अच्छे राइट आर्म मीडियम है गाइस, तो इनको आप जरूर एक आधा टीम में ट्राई करना, इवन जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन भी एक ट्राई कर सकते हो। Thought C S lost last match but they have at least two good batsman. हाँ, सी एस के पास गाइस कुछ आधा एक आधा अच्छे बैट्समैन भी है, तो एक मैच हारने से इनको मतलब मत सोच लेना कि ये हर मैच हारने वाले। Both team have problem in bowling. हाँ, क्यों बॉलिंग में प्रॉब्लम है, अगर आप अगर देखते हो गाइस 186 रन जो किया था गाइस इन्होंने गाइस एस एच ने, तो ये 186 में 167 चेस करते हुए कर दिया था डब्ल्यू डब्ल्यू ने, ठीक है। एंड ओ बॉलिंग से अगर देखो 431 फॉर 2, 431 फॉर 1, 428, तो इनका इकोनॉमी भी खास नहीं है। तो I think ये अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग कर लेता है गाइस, बैटिंग नहीं करके ऐसे अगर बॉलिंग होता है तब हो सकता है अहमद फैज़ एंड अनवर अरुद्दीन से कोई एक बहुत बड़ा खेल जाए, तो याद रखना ये हो सकता है, ठीक है। शायद अजीत डेड बॉल और इन रिसेंट टी ट्वेंटीज़, तो ये ध्यान रखना because ये बॉलिंग नहीं करते, तो इसलिए एक आधा जी एल टीम में आप इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। तो हम लोग चलते हैं guys DREAM11 TEAM section में, आपको फाइनल टीम मिलेगा आफ्टर टॉस। मैंने फिलहाल जो टीम बना के रखा है एक डेमो टीम, ठीक है, थोड़ा रिस्की लग रहा है मुझे। देखो हाँ, जनता क्या कर रहा है गाइस, हफीज़ को वीसी बनाएगा, बट मैंने वीसी हफीज़ को नहीं बनाना है, मुझे I think Ahmed Faiz के साथ मैं जाऊंगा as a vice captain. Reason एक ही है, अगर आपको एज अ बैट्समैन को एक कैप्टन वीसी रखना है तो अहमद फैज़ क्यों नहीं, because ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, मलेशिया के लिए इंटरनेशनल खेलते हैं, बेटर प्लेयर है बहुत ज़्यादा आइनुल हफीज़ से, तो मैं वीसी अहमद फैज़ के साथ जाऊँगा। अनवर अरुद्दीन बहुत रिस्की ऑप्शन है because थोड़े हिट एंड मिस, अगर हिट कर गया तो शायद एक सत्तर अस्सी बहुत कम बॉल में बना जाए, अगर मिस कर गया तो शायद दस के अंदर आउट हो जाए, ठीक है, इसलिए मैं अहमद फैज़ को जाऊंगा। अब जरूर एक टीम में अहमद फैज़ एंड अनवर अरुद्दीन को रख देना। कैप्टन सईद अजीज एक परफेक्ट चॉइस है because batting से ये शुरू से आपको पॉइंट देंगे पक्का। आप चाहो तो Ahmed Faiz and S Aziz captain vice captain भी रख सकते हो। इनाम जफर के साथ मैं जाऊँगा because one down खेले थे लास्ट मैच, शेखोन ने टू डाउन थ्री डाउन खेला था, ठीक है। फिलहाल शायद रामली अगर बॉलिंग नहीं करता है तो एक आधा चेंजेस इधर भी आप कर सकते हो। फित्री शैम मैं अपने टीम में जरूर रखूंगा, फिलहाल जनता ने इनको शायद बीस परसेंट से भी कम सिलेक्ट करके रखा, बट एक मस्त पिक है, ठीक है।
अजीब खान आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों देंगे, बैटिंग से ज़्यादा पॉइंट्स देंगे बट बॉलिंग से ज़्यादा पॉइंट देंगे, ये मत सोच लेना। वित्री वी उन्नी एक मस्ट चॉइस, अनवर रहमान, तो ये ये चार तो होने वाला है, ठीक है। मैंने थोड़ा रिस्क लेके एक अलग सा प्लेयर ट्राई किया, एम सुलेमान, ठीक है। एम सुलेमान का रीज़न एक ही है बिकॉज ये चार ओवर डाले थे, आई थिंक ये डेथ डालेंगे। तो आ, मुझे अगर चेंजेस करना पड़े एंड क्रेडिट अगर मुझे अनलिमिटेड मिले तो मैं क्या करूँ, नजरील रहमान को इधर ला लूँगा, कहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में, एक अच्छी चॉइस है, ठीक है। ये फर्स्ट मैच फ्लॉप गया था बट क्वालिटी बॉलर है तो ये विकेट ले सकते हैं, एक चॉइस। दूसरा अगर मुझे थोड़ा रिस्क लेना है तो चलो हम लोग, मैं दिखा देता हूँ आपको कौन सा रिस्क लेना है। तो ये नजरील रहमान आपको आप अगर क्रेडिट मैनेज कर सकते हो तो ज़रूर ले सकते हो, ठीक है। एक अच्छे प्लेयर है, लास्ट में ज़रूर एक ही विकेट लिया था बट बहुत ज़ीरो भी किया था बैटिंग से एंड बॉलिंग से भी बहुत ज़्यादा मार खा गया था, बट ख़राब बॉलर नहीं है। स्पेशली गाइस अगर C S first innings bowling करता है तब नजरील रहमान एक मस्ट पिक है, डेथ करेंगे याद रखना। एंड ये सियामत रहमत, हाँ ये रहमत शाह, इनका जो रिसेंट रिकॉर्ड्स है आप अगर देखते हो वार्म अप मैच मैंने आपको दिखाया, इनको हर मैच में विकेट मिला, तो इन दोनों को मैं ट्राई करूंगा। यू प्रवन नमित गाइस बहुत शायद ये 27 किया था 41 बॉल में, मैंने लिखा भी नहीं इसके लिए, तो मुझे नहीं लगता आपको इनको लेना चाहिए। इवन एम सियादत राहिमी इनका जगह में भी आप नजरील रहमान ले सकते हो, बट अब फिलहाल मुझे क्रेडिट इश्यूज आ रहे हैं तो मैंने फ़िलहाल इसके लिए रख लिया, ठीक है। जनता ने देखो फित्री शैम को सिलेक्ट कम किया, बट इनको मिस मत करना, कुछ भी चेंजेस होगा ऑब्वियस सा बात है, चेंजेस तो पक्का होने वाला है। मैं आपको कहाँ दूंगा, टेलीग्राम चैनल, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। क्वेरीज है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। वीडियो अगर पसंद आए लाइक कर देना, चैनल में नए तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you guys.